असलाम लेकुम आई होप आप सारे लोग खैरियत से होंगे आज किस लक्षर के इंदर हम बात करेंगे अलिमेंटर के नई फीचर के अब जिसका नाम है क्रॉस साइट कॉपी पेस्टिंग अब पहले क्या होता था कि आपको अगर आपके पास एक अलिमेंटर की क्योंपर करें तो आप आपके अंफरनञाया है यह तोग यहां उसकी होने चाहिए और जो कम वीपेस्ट करनाया। वो Elementor में ही होना चाहिए इससे क्या होता है कि आप time काफी सारा save कर सकते हैं जस्त यहां से आपने copy करना और यहां पे paste करना है सारी चीज़ें यहां से same layout सारा कुछ copy होके इस जगह पे आ जाएगा तो अब यह सारी चीज़ें किस तरह से करनी है किस तरह से होती है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कुछ कुछ डिजाइन भी आड़ की हुए है यहां पर मैंने कुछ कुछ डिजाइन वहां पर ना जाएं बट नॉर्मल यह होता है कि अगर आप same theme और same styling यूज कर रहे हैं दोनों websites पे तो आपका copy paste exactly वैसे ही जाता है तो यहां पर मैंने एक और website open की हुई है जिसका जो आप URL है देख सकते हैं और यहां पर यह मेरी website यह वाली है दोनों different websites है तो let's suppose यह वाला section तो मुझे copy करना है यह वाला section मुझे copy करना है और मुझे अपने इ यहां से किया copy right click किया copy किया copy करने के बाद यहां पर आगे add new कर दिया और यहां पर मैंने क्लिक किया paste from other side right तो simple मैंने क्लिक किया और यहां पर यह मुझे कह रहा है कि command V प्रेस करें मेरे पास MacBook है इस वजह से command V कह रहा है अगर आपके बास windows है तो आप control V करेंगे तो simple में control sorry command V प्रेस कर दे तो फोड़ा सा time लेगा और यहां से जो section है यह वाला यह यहां पर automatically paste हो जाएगा मुझे scratch से नहीं बनाना पड़ेगा यह पूरा section तो काफी facility चीज है यहां पर यह देखें पाकिस के colors वगएर और जो चीज है यह जो theme की settings थी उसकी base पर यहां प जिस आपको कुछ भी नहीं करना वड़ा just copy and paste इस तरह से आप कोई भी website को copy and paste कर सकते हैं different domains के अंदर right नहीं की पेख्पोरीं आला